Latest updates के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।
मुकासुर, पेड़ पौधों पर प्रहार करने से कोई विजय प्राप्त नहीं करता। तुम राक्षस हो और राक्षस ही रहोगे, राक्षस।
दुर्योधन,
दुर्योधन नहीं, सम्राट दुर्योधन कहो, अन्यथा तुम्हारा सर धड़ से अलग कर दूंगा। तुम्हें मैंने पहले ही समझाया था, किंतु तुम, मुझे उस वनवासी पर पहले से ही शंका थी। तुम्हारे कारण, तुम्हारे कारण अर्जुन भी बच गया, केवल तुम्हारे कारण।
मैं अर्जुन को अभी मार डालूंगा, अभी।
ठहरो ठहरो, मूर्ख हो तुम, मूर्ख। ये सिद्ध हो जाने के पश्चात कि अर्जुन हनुमान द्वारा रक्षित है, तुम हनुमान पर विजय प्राप्त नहीं कर सकते। हमें बल से नहीं, छल से काम लेना होगा। छल से, हाँ छल से, छल से।
छल से।
मुकासुर, अपना मायावी रूप दिखाओ, हनुमान को छलो, छलो उसे। कुछ ऐसा कर दिखाओ कि हनुमान किसी और भ्रम में रहे और तुम अर्जुन का वध करने में सफलता पालो। अपना मायावी रूप दिखाओ, अपना भयानक रूप दिखाओ, यह मेरी आज्ञा है।
तुमने ठीक कहा, मैं भयानक रूप बनाऊंगा। आ, ऊ, ऊ,
ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय।
ओम नमः शिवाय।
जय श्री राम।
हनुमान,
भोलेनाथ,
हनुमान, तुम नहीं, अर्जुन, अर्जुन।
भ्राता अर्जुन,
इसका वध मैंने किया है किरातराज।
<laughs> देखो तो भाइयों, ये तपस्वी वध करेगा। <laughs> ए तपस्वी, इसका वध मैंने किया है।
नहीं किरातराज, इस पर बाण प्रहार मैंने किया था।
तुम असत्य मत बोलो तपस्वी, इसके प्राण मेरे बाण ने हरे हैं।
हनुमान जी, आप तो सत्यवादी हैं, आप ही बताइए कि इस शूकर पर पहले मैंने बाण प्रहार किया था या नहीं?
ए, तुम वहीं रुको, मुझे किसी मध्यस्थ की आवश्यकता नहीं है तपस्वी।
तो इसका निर्णय कैसे होगा?
इसका निर्णय युद्ध से होगा। जो युद्ध में विजयी होगा वही प्रमाणित करेगा कि इस असुर का वध किसने किया है।
मुझे यह चुनौती स्वीकार है।
तो करो प्रहार, करो। ठहरो तपस्वी, अब भी समय है। यदि तुम स्वीकार कर लोगे कि इस असुर का वध मैंने किया है तो मैं तुम्हें जीवन दान दे सकता हूं।
कदापि नहीं किरातराज, तुम पांडुनंदन अर्जुन के समक्ष खड़े हो। जो सत्य नहीं है उसे मैं कदापि स्वीकार नहीं करूंगा।
तो फिर युद्ध के लिए तैयार हो जाओ। मेरा एक बाण ही तुम्हें धराशाही कर देगा। तुम बिना कारण ही अपने प्राणों से हाथ धो बैठोगे अर्जुन।
भोलेनाथ, क्षमा कर दीजिए।
शस्त्रविहीन किरातराज, अब मैं तुम पर प्रहार नहीं करूंगा। अपनी पराजय स्वीकार कर लो। भोलेनाथ आप? प्रणाम भोलेनाथ। जय शिव शंकर।
उठो अर्जुन, उठो। हम तुम्हारी वीरता पर अत्यंत प्रसन्न हैं। मांगो, क्या वरदान मांगते हो?
मेरा अपराध क्षमा कीजिए भोलेनाथ, मुझे क्षमा कीजिए।
नहीं अर्जुन, तुमने कोई अपराध नहीं किया। वो तो हम तुम्हारी परीक्षा ले रहे थे। हमने ही अपने माया जाल से दुर्योधन का विवेक हर लिया था, इसीलिए तो दुर्योधन ने मूकासुर को सूकर बनने का उपाय बताया।
भोलेनाथ, धन्य है आपकी लीला।
अर्जुन, मूकासुर का वध तुम्हारे ही हाथों लिखा था। अब हमें विश्वास हो गया कि तुम पूर्णतया समर्थ योद्धा हो। वीर अर्जुन, भविष्य के महासंग्राम में निश्चित विजयश्री का आशीष देने के साथ साथ हम तुम्हें कुछ दिव्यास्त्र भी प्रदान करेंगे। ये लो अर्जुन।
ये दिव्यास्त्र तुम्हें युद्ध में विजयी बनाएंगे, परंतु इसका प्रयोग तुम सोच समझकर ही करना।
मैं धन्य हुआ भोलेनाथ, इन दिव्यास्त्र को पाकर मैं धन्य हुआ।
अर्जुन, ये दिव्यास्त्र निश्चित रूप से अपने लक्ष्य का विनाश करते हैं। इनकी मारक क्षमता भीषण है।
आपकी कृपा और वरदान से मैं धन्य हुआ।
तुम्हारा कल्याण हो। हमारे आशीर्वाद से तुम सफलता के पथ पर आगे ही बढ़ते रहोगे। विजयी भव।
अर्जुन, कहां खो गए? चलो और अपने कर्तव्य पथ पर आगे बढ़ो।
हे बजरंगबली, आज जो कुछ भी मुझे प्राप्त हुआ है उसका श्रेय आपको भी जाता है। यदि मैं आपके द्वारा रक्षित ना होता तो ये तप, ये आराधना कभी पूर्ण न हो पाती और भोलेनाथ मुझ पर प्रसन्न न होते। हे संकट मोचन, आपने जिस कर्तव्य निष्ठा से मेरी सहायता की है उसके लिए मैं सदैव आपका आभारी रहूंगा।
अर्जुन,
वो दुष्ट राक्षस अपने प्राण बचाकर इस प्रकार भागा, इस प्रकार भागा कि देखते ही बनता था। <laughs>
तुम लोग यहाँ हंसी ठिठोली कर रहे हो। तुम्हारा भाई अब तक नहीं लौटा। तुम सबको कुछ चिंता है?
माता श्री, अर्जुन ब्रह्मांड का सर्वश्रेष्ठ धनुर्धर है। कोई दूध पिता शिशु तो है नहीं, वो मेरा भाई है। <laughs>
भीम,
माता, जब तक आराधना का फल प्राप्त नहीं हो जाता वो कैसे लौट सकते हैं? माते, आप चिंतित ना हो। यदि आप आज्ञा दें तो मैं स्वयं जाकर उसे ले आता हूं।
पार्थ, माताश्री, पार्थ आ रहे हैं।
प्रणाम माताश्री।
उठो पुत्र।
माताश्री, आपके आशीर्वाद से मेरी तपस्या और आराधना सफल हुई। देखिए, स्वयं भोलेनाथ ने प्रकट होकर मुझे कैसे कैसे दिव्यास्त्र प्रदान किए हैं और उन्होंने मुझे आश्वस्त किया है कि इस महासंग्राम में हमारी विजय सुनिश्चित है।
अर्जुन, तनिक दिव्यास्त्र मुझे दिखाओ।
द्रौपदी, अर्जुन को भीतर ले जाओ। जाओ पुत्र, तुम सब मेरे साथ आओ।
पांचाली, कुशल से तो होना।
हाँ आर्य, आप तो सकुशल है ना?
जानती हो पांचाली, जब मैं
अर्जुन, अर्जुन, मैंने सुना है कि तुम्हारी सहायता के लिए हनुमान सदा तुम्हारे पास उपस्थित थे।
उनका तो मैं सदैव आभारी रहूंगा भीम। जानते हो, जब दुर्योधन ने दुशासन से मिलकर मुझे मारने का प्रयत्न किया, उस समय हनुमान जी ने ही मेरी रक्षा की। इतना ही नहीं, उसने किसी राक्षस का भी सहयोग लिया जिसका नाम था मुकासुर।
<laughs> अरे मूकासुर को तो मैं पहले ही परास्त कर चुका हूं। <laughs>
परंतु मेरे हाथों उसे प्राण गंवाने पड़े हैं भीम। शूकर बनकर आया था, अपने बाणों से मैंने उसका मुंह भेद डाला। अब उसका आतंक समाप्त हो चुका है, सदा के लिए समाप्त हो चुका है।
अर्जुन, द्वारकाधीश आए हुए हैं। <laughs>
कहाँ है केशव? कहाँ है? कहाँ है केशव?
मैं यहां हूं पार्थ।
प्रणाम केशव।
प्रणाम।
तपस्या की सफलता के लिए बधाई हो पार्थ।
जिस पर आपकी कृपा हो केशव, उसे तो सफलता मिलनी ही है।
किंतु अब वो समय आ गया है अर्जुन, जब तुम्हें अपने जीवन का मूल उद्देश्य पूर्ण करना है,
कौन सा मूल उद्देश्य केशव?
जिसके लिए तुमने और हमारी कृष्णा ने वनों का कष्ट भोगा। ये खुले केश हर पल हर क्षण जिसका स्मरण कराते हैं, उस महासंग्राम का समय अब समीप आ रहा है पार्थ।